नमस्कार दोस्तों, सुरेन हिंदी क्लास में आप सभी का स्वागत है। सेकंड ग्रेड हिंदी के पाठ्यक्रम में नाटक शामिल है लहरों के राजहंस। इसको हम यहाँ समझेंगे, इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्न यहाँ पर समझेंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों से पहले कुछ सामान्य जानकारी इस नाटक की कि इसमें पात्र कौन से हैं। ये एक प्रतीकात्मक नाटक है तो प्रतीक कौन कौन से हैं वो इसमें हम पहले पढ़ लेते हैं ताकि प्रश्न जो है वो समझ में आ जाए। लहरों के राजहंस जो है इसका प्रथम प्रकाशन उन्नीस में हुआ था और फिर इसके बाद में कुछ संशोधित प्रकाशन जो है वो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। इसका लेखन जो है वो 1945 से ही शुरू हो गया था और फिर कहानी के रूप में भी प्रकाशित होता है, लेकिन फिर नाटक के रूप में प्रथम बार उन्नीस में प्रकाशित होता है और फिर इसका संशोधित रूप जो है वो दूसरा प्रकाशन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ है। कुल तीन अंक हैं इसमें। नाटक में अंक होते हैं तीन अंक, चार अंक, पांच अंक, कितने अंक में लिखा गया है तो तीन अंकों में ये लिखा गया है। लेखक मोहन राकेश हैं। मोहन राकेश का जीवन काल 1925 से उन्नीस सौ बहत्तर तक है और इसकी रचनाओं का स्पष्टीकरण भी इसके प्रश्न में है। प्रमुख पात्र कौन से हैं? प्रमुख पात्र जो है वो हमें एक बार समझ लेते हैं ताकि इसमें प्रश्न समझने में दिक्कत ना आए। नंद इसका नायक है जो बुद्ध यानी तथागत का सौतेला भाई है। तथागत शब्द जो है वो बुद्ध के लिए ही प्रयोग होता है, बुद्ध को ही तथागत जो है वो कहा जाता है। इसका वस्तुनिष्ठ प्रश्न नहीं बना रखा है, कुछ प्रश्न वैसे भी समझने के हैं। सुंदरी इसकी नायिका है जो नंद की पत्नी है, नंद की पत्नी है। यहाँ पर पंक्ति शब्द गलत लिखा हुआ, जो नंद की पत्नी है। शशांक ग्रहाधिकारी है और मैत्रेयी नंद का मित्र है, मैत्रेयी नंद का मित्र है। अलका जो है वो सुंदरी की अंतरंग सेविका है, सेविका है लेकिन अंतरंग सेविका है जो अपने मन की बात भी उससे करती है, ज़्यादातर उसी की, उसके नज़दीक जो है वो अलका ही जो है वो रहती है। निहारिका भी एक सेविका है, दासी है। श्वेतांग राजभवन का दास है। श्यामांग भी राजभवन का दास है, लेकिन वो साथ ही अलका का प्रेमी भी है। अलका जो सुंदरी के बहुत नज़दीक रहती है, जो उसकी दासी है। भिक्षु आनंद है इसमें एक, भिक्षु आनंद जो है वही उसको भिक्षा दिला करके जो है वो लेकर आता है। प्रतीकात्मक नाटक है ये एक प्रतीकात्मक नाटक, यानी इसमें कौन सी चीज किस चीज का प्रतीक है। तो राजहंस शब्द जो है वो मुख्य रूप से नंद के रूप, नंद का प्रतीक है और गौण रूप से सुंदरी का प्रतीक है। लेकिन यदि प्रश्न आता है कि राजहंस किसका प्रतीक है नाटक में, तो वो नंद का प्रतीक है। लहरें, लहरें शब्द जो है वो परिस्थितियों यानी हलचल का प्रतीक है और सरोवर शब्द जो है वो सांसारिकता का प्रतीक है। दर्पण शब्द आता है इसमें एक, दर्पण जब वो सौंदर्य अपने रूप सौंदर्य को जो है वो संवारती रहती है, तो दर्पण का प्रयोग करती है। दर्पण जो है वो नंद के हाथ से छूट जाता है, टूट जाता है। तो दर्पण जो है वो इसमें सुंदरी के रूप और अहंकार का प्रतीक है जो अंत में टूट जाता है। और नंद के केस, नंद के केस जो वो समर्पित कर देता है बाद में, तो वो काम भावना का जो है वो प्रतीक है। मत्स्याकार आसन, इसमें एक प्रश्न बनाया हुआ नहीं है। मत्स्याकार आसन किसका है? तो वो सुंदरी का है और भोग भावना का जो है वो प्रतीक है। मत्स्याकार आसन जो है वो सुंदरी का आसन है जो भोग भावना का प्रतीक है। अब देखिए लहरों के राजहंस के प्रमुख प्रश्न कौन से हैं। लहरों के राजहंस नाटक में कौन सा स्त्री पात्र नहीं है? तो सुंदरी है, इसमें नायिका है, निहारिका इसकी दासी है, अलका अंतरंग दासी है और दीपिका जो है वो इसकी पात्र नहीं है। लहरों के राजहंस, लहरों के राजहंस नाटक का केंद्र बिंदु क्या है? तो केंद्र बिंदु है सांसारिकता और अध्यात्म का चुनाव करना। सांसारिकता और अध्यात्म का चुनाव करना, यानी संसार और अध्यात्म के चयन का जो है वो इसका केंद्र बिंदु है। तीसरा प्रश्न है, कामोत्सव काम वासना का उत्सव है, सुंदरी ने यह कथन किससे कहा? तो सुंदरी ने यह कथन जो है वो मैत्रेयी से कहा। क्यों कहा? कामोत्सव का वो आयोजन करती है। कौन? सुंदरी। सुंदरी जो है वो कामोत्सव का आयोजन करती है और जब केवल एकमात्र अतिथि मैत्रेयी आता है तब वो उससे कहती है कि कामोत्सव कामना का उत्सव है। लहरों के राजहंस नाटक में कितने अंक हैं? तो ये तीन अंक हैं, ये पहले बता दिया है। पांचवा प्रश्न है इसमें देखिए कि मैं चौराहे पर खड़ा एक नंगा व्यक्ति हूं जिसे सभी दिशाएं लील लेना चाहती हैं और अपने को ढकने के लिए उसके पास कोई आवरण नहीं है। यह कथन किस पात्र का है? तो ये कथन जो है वो नंद का है। नंद जो है ये बात कहता है। लहरों के राजहंस का मूल उद्देश्य क्या है? यानी नाटक का जो है वो मूल उद्देश्य क्या है? तो मूल उद्देश्य है मनुष्य की द्वंद्वग्रस्त चेतना को प्रतिबिंबित करना, यानी इसमें जो द्वंद्वग्रस्त चेतना है उसको प्रतिबिंब किया गया है मनुष्य की। नंद किसका प्रतीक है? नंद आधुनिक मनुष्य का प्रतीक है जो कि एक द्वंद्वग्रस्त स्थिति में रहता है। सात नंबर का प्रश्न है, नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है तो उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध बना देता है। ध्यान रख लेना, ये, ये कथन इस नाटक का सारतत्व है, सुंदरी का कथन है और सुंदरी ये अपने रूप पर वो बहुत गर्व करती है और वो यशोधरा से कहती भी है कि नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है तो उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध बना देता है। इसलिए नारी का रूप सौंदर्य जब तक है तब तक व्यक्ति जो है, पुरुष जो है वो गौतम बुद्ध नहीं बन सकता है। लेकिन इसका पति नंद भी जो है वो बाद में गौतम बुद्ध के अनुसरण में जाता है और अपने केस जो है वो समर्पित कर देता है। ये कथन जो है वो महत्वपूर्ण है। प्रश्न आएगा तो यहाँ से महत्वपूर्ण प्रश्न आया हुआ भी है विभिन्न परीक्षाओं में, ये इस कथन का महत्वपूर्ण कथन है, ध्यान रख लेना इसको कि नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है तो उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध बना देता है। कथन सुंदरी का है। लहरों के राजहंस नाटक में राजहंस किसका प्रतीक है? तो राजहंस नंद का प्रतीक है मुख्य रूप से, और गौण रूप से सुंदरी का प्रतीक है, लेकिन प्रश्न आएगा तो उत्तर नंद ही होगा उसका। ये देखिए, नाटक में अलका का प्रेमी और राजभवन का सेवक कौन है? अलका का प्रेमी और राजभवन का सेवक है कौन? तो ये श्यामांग है। श्यामांग और श्वेतांग दोनों ही राजभवन के सेवक हैं और श्यामांग जो है वो अलका का प्रेमी भी है। अलका कौन है? अलका सुंदरी की अंतरंग दासी है। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नाट्य रचना मोहन राकेश की नहीं है? तो लहरों के राजहंस है, आधे अधूरे है, आषाढ़ का एक दिन है और आठवां सर्ग जो है वो सुरेंद्र वर्मा का एक प्रसिद्ध नाटक है। निम्न में से कौन सा ग्रंथ लहरों के राजहंस का आधार ग्रंथ है? तो अश्वघोष का सौंदरनंद जो है ये लहरों के राजहंस का आधार ग्रंथ है। लहरों का जो राजहंस नाटक है इसका कौन सा काल आधार है? तो बौद्ध काल जो है वो इसका आधार है। रचना कौन सी, ग्रंथ कौन सा आधार है? तो वो अश्वघोष का सौंदरनंद है। तो वो इसी में, इसी के पात्र इसमें ये शामिल है, नंद और सुंदरी। देखिए, कामोत्सव में एकमात्र अतिथि कौन आता है? कामोत्सव जब वो आयोजन करती है सुंदरी कामोत्सव का, तो उसमें एकमात्र अतिथि जो है वो मैत्रेयी आता है, जो नंद का मित्र है। और ये जो है नील वर्मा, अग्नि वर्मा, ईशान, इनको भी आमंत्रित किया जाता है, लेकिन ये मना कर देते हैं ये कहकर कि क्या आयोजन, कामोत्सव का आयोजन कल नहीं हो सकता था, तो ये कहकर वो मना कर देते हैं कि आज हम नहीं जा सकते हैं। ये देखिए, मेरा स्वर पानी की तरह लहरों का स्वर, सब कुछ एक आवर्त में घूम रहा है, एक चील एक चील सब कुछ झपट कर लिए जा रही है, इसे रोको इसे रोको, यह प्रलाप किसका है? यानी ये एक प्रलाप है, विलाप करता है श्यामांग का। श्यामांग जो है उसका ये कथन है। पंद्रह नंबर का प्रश्न है, मैं घर देखना चाहता था। जब जब नंद जो है वो भिक्षु बन जाता है और अपने केस जो है वो समर्पित कर देता है, तो फिर वो भिक्षु आनंद जो है वो उसको साथ लेकर आता है, वही उसके केस जो है वो मुंडन जो है वो उसका करता है और फिर उसको घर लेकर आता है।
नंद उसको घर लेकर आता है, तब कहता है उसको कि देख लो मेरा घर देखना चाहते थे तुम। लेकिन भिक्षु आनंद कहता है उसको आनंद, नंद को कि मैं घर देखना चाहता था नंद, घर कक्ष या उद्यान नहीं। कहता है घर देखना चाहता था, कक्ष या उद्यान नहीं। तुम्हारे पास कक्ष और उद्यान सब कुछ है, घर नहीं है, घर जिसमें तुम्हारी आत्मा को विश्राम मिल सके। यह कथन किसका है? तो ये भिक्षु आनंद का है। भिक्षु आनंद जो है वो ये बात नंद को कहता है। लहरों के राजहंस के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ये देखिए, लहरों के राजहंस के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? नाटक में आधुनिक मानव के अंतर्द्वंद को ऐतिहासिक परिवेश में प्रस्तुत किया है, ये तो सही है। नाटक में प्रतीकात्मकता है, यानी प्रतीकात्मक नाटक है ये। नायक नंद है और नायिका सुंदरी है, ये भी सही है। नाटक का प्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ, ये गलत है। दूसरा प्रकाशन हुआ था, संशोधित प्रकाशन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था, प्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ तिरसठ में जो है वो इसका हुआ था। और ये अंतिम प्रश्न है इसमें कि किसे सौपन में सूखा सरोवर, पत्रहीन वृक्ष और धूल भरा आकाश दिखते हैं? तो वो अलका को दिखते हैं और अलका अपने इस सौपन का जिक्र जो है वो सुंदरी से भी करती है, क्योंकि ये सुंदरी की अंतरंग दासी है। तो ये कुल सत्रह प्रश्न है। फिर मिलेंगे अच्छी क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय।